हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Quality Education के अपने इस प्लेटफॉर्म पर। पिछले कुछ दिनों से लगातार ये मुद्दा चल रहा है कि एसआई भर्ती रद्द होनी चाहिए, एसआई भर्ती रद्द होनी चाहिए। ट्विटर पर और हर जगह लगभग सड़कों पे भी लोग आंदोलन कर रहे हैं कि भर्ती को रद्द करो, रद्द करो, ये सारा चल रहा है। देखो, इसमें मैं अपनी अपनी बात रखना चाहूँगा। बहुत सारे साथी लगातार मैसेज भी कर रहे हैं कि सर कहाँ हैं। मैं अपने कुछ निजी कार्यों में व्यस्त था, स्टूडियो अवेलेबल नहीं था, इसलिए लगातार इस तरह से वीडियो नहीं आ पाया। लेकिन हाँ, पिछले कुछ टाइम से मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारी जगह ट्विटर पे भी है ना, Quality Education का नाम भी, विजेंद्र सर का नाम भी यहाँ पर चल रहा है। तो बहुत ज़रूरी था कि इस पर मैं अपना पक्ष भी रखूँ यहाँ पर। देखो, हालांकि ये चीज़ तो आप सभी भी जानते हैं कि सिलेक्शन होने वाले स्टूडेंट्स जो है वो संख्या बहुत कम है, एग्जाम देने वालों की संख्या बहुत ज़्यादा थी जो पास नहीं हो पाए, और ये हर एग्जाम का नेचर होता है। तो स्वाभाविक रूप से ये तो होता ही है कि रद्द करने वालों की संख्या यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। लेकिन जो तर्क दिया जा रहा है रद्द करने के लिए वो बिल्कुल जायज़ है, क्योंकि इस भर्ती में अब लगभग साफ हो चुका है कि बड़े स्तर पर इसमें गड़बड़ भी हुई, बहुत सारे लोगों को पकड़ा जा चुका है। तो ऐसे अभ्यर्थी जो फर्जी तरीके से सेलेक्ट हो गए हैं, वो फर्जी तरीके से यहाँ पर आ गए, उन फर्जी लोगों के सिलेक्शन होने की वजह से ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट्स थे जिनका चयन हो सकता था और उनका चयन नहीं हुआ, उन लोगों की वजह से जिन्होंने फर्जीवाड़ा यहाँ पर किया था और उन लोगों के साथ यहाँ पर अन्याय हुआ। तो मेरा ये स्पष्ट रूप से मानना है, मेरा पक्ष ये भी कि जो जिन लोगों के साथ यहाँ पर जो वंचित रह गए, जिनका चयन होना चाहिए था और जो वंचित रह गए यहाँ पर, उनके साथ जो अन्याय हुआ उनके साथ न्याय होना ही चाहिए, उनको जो पोस्ट मिलनी चाहिए। और ऐसी बहुत सारी वैकेंसी जहां पर, ये तो ये है कि जहां पर पकड़ में आ गए, ऐसी बहुत सारी वैकेंसी है, चाहे वो RS 2018 भी ले लीजिए, जहां पर कहीं ऐसे अभी मामले उठ भी रहे हैं कि वहां पर भी ऐसे लोग हैं जो यहाँ पर आए। तो ऐसी हर वैकेंसी में ऐसा होना चाहिए, जो वंचित है उनको भी न्याय मिलना चाहिए, ठीक है। तो जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ उनको इस निश्चित रूप से यहाँ पर न्याय मिलना चाहिए। लेकिन अगर इस बात को अगर हम सपोर्ट करते हैं कि जो योग्य अभ्यर्थी थे जिनको यहाँ पर चयन होना चाहिए था वो नहीं हुआ, उनको उनके साथ न्याय होना चाहिए, तो हमें इस बात का भी यहाँ पर सपोर्ट करना होगा, करना चाहिए कि जो अभ्यर्थी अपनी योग्यता से और ईमानदारी से लगे हुए हैं उनके साथ भी न्याय होना चाहिए। उनके साथ सरकार चाहे कुछ भी निर्णय ले, जो इस तरह की खबर आ रही कि कमेटी ने निरस्त ये जो है भर्ती इसको रद्द करने की सिफारिश भी कर दी, इस तरह का आ रहा है। हालांकि मंत्री जी ने इस बात पे कहा भी कि ये गोपनीय रिपोर्ट होती है, ऐसा कुछ भी नहीं है, सीएम इनका फैसला लेंगे, 19 अक्टूबर को वो यहाँ पर आने वाले। लेकिन मेरा जो मानना है कि चाहे जो भी फैसला ले कि अभ्यर्थी न तो जो अभ्यर्थी वास्तव में जो वंचित रह गए योग्य, उनको उनका न्याय मिलना चाहिए, लेकिन जो अभ्यर्थी अपनी योग्यता से ईमानदारी से यहाँ पर जो लगे हैं उनको भी उनका न्याय यहाँ पर मिलना चाहिए। यहाँ पर देखो, मैं एक दो वैसे Quality Education से आप मैं अपने पिछले एक डेढ़ साल में देखा होगा बहुत सारे कैंडिडेट्स का सिलेक्शन यहाँ पर हुआ है।
Quality Education से जुड़े थे, मुझसे लगातार जुड़े थे, उनके अभिभावक आज ये पक्ष रख रहे हैं कि ये भर्ती कैंसिल नहीं होना चाहिए। मेरे दिल में, मेरे मन में भी, क्योंकि मैं इन अभ्यर्थियों से जुड़ा था, लगातार जुड़ा था, कितनी मेहनत और ईमानदारी से यहाँ पर उन्होंने मेहनत की, सिलेक्शन हुआ, और अब जब ये आ रहा है वो अपनी बात यहाँ पर भी रख रहे हैं। मैं तो उन अभ्यर्थियों को जानता हूँ जिन्होंने बहुत कड़ी मेहनत की, दिन रात एक की, सालों की मेहनत की और वहाँ पर सिलेक्शन हुए। हालांकि मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे लोग यूट्यूब पर, अलग अलग प्लेटफॉर्म पर, एक्स प्लेटफॉर्म पर, ट्विटर पर ये सारी चीज़ें चला रहे हैं कि Quality Education की भी एसओजी की जांच होनी चाहिए, है ना। यहाँ से बहुत सारे सिलेक्शन हुए, फर्जीवाड़ा किया, इन्होंने पेपर आउट किया। हाँ, मैं भी इस बात को कहता हूँ कि एसओजी से जांच होनी चाहिए कि Quality Education से इतने सिलेक्शन कैसे निकल रहे हैं, है ना, कैसे तरह के यहाँ पर सिलेक्शन आ रहे हैं। देखो, मैं ईमानदारी पर, मेहनत पर, है ना, और एथिक्स पर विश्वास करने वाला व्यक्ति हूँ। मैं इन्हीं चीज़ों पर चलता हूँ। Quality Education से निश्चित रूप से एसआई में बहुत सारे कैंडिडेट सिलेक्शन हुए, बहुत सारे कैंडिडेट्स को मैं व्यक्तिगत रूप से भी जानता हूँ, है ना। बहुत सारे कैंडिडेट जो Quality Education की टेस्ट सीरीज से सिलेक्शन हुआ, बहुत सारे से मेरा व्यक्तिगत कॉन्टैक्ट नहीं हो पाया, लेकिन वो मानते हैं कि उनकी टेस्ट सीरीज से, उनकी मेहनत से वो वहाँ पर सिलेक्शन हुए। लेकिन जिनको मैं बहुत सारे कैंडिडेट्स को जो सालों से जुड़े हुए, जिनको मैं व्यक्तिगत रूप से जानता हूँ और मेरा सपोर्ट करना भी उस चीज़ के लिए जायज़ बनता। मैं बिल्कुल निश्चित रूप से उन कैंडिडेट्स का भी दर्द पीड़ा मैं समझता हूँ, क्योंकि मैं उन चीज़ों से गुजरा हूँ कि जब फर्जी लोग आगे आ जाते हैं तो जो योग्य अभ्यर्थी है वो पीछे रह जाते हैं। मैं उनका निश्चित रूप से सपोर्ट करता हूँ, लेकिन अगर हम इस इस तरह से सपोर्ट करते हैं तो हमें उन योग्य और ईमानदार अभ्यर्थियों का भी सपोर्ट करना चाहिए जो वास्तव में अपनी मेहनत से कई सालों के संघर्ष से यहाँ पर यहाँ पर सफल हुए। देखो, यहाँ पर मैंने एक फोटो आपके सामने, ये लादूलाल जी हैं जो एसआई में सेलेक्ट हुए हैं, ये इनके माता पिता हैं। लादूलाल जी कई टाइम से Quality Education टेस्ट सीरीज से जुड़े हुए थे। कई टेस्ट सीरीज, जब पटवारी टेस्ट सीरीज चलती तो हर टेस्ट सीरीज में देखता था कि टॉप टेन में रैंक होती थी। जब रिजल्ट आया ऑल राजस्थान इनकी सेकंड रैंक थी, सेकंड रैंक से पटवारी में सेलेक्ट हुए, उसके बाद वीडियो में सेलेक्ट हुए, उसके बाद एसआई में सेलेक्ट हुए, आरएस में एक हज़ार के आसपास इनकी रैंक आई थी। अब यहाँ पर यह कह देना कि सारे कैंडिडेट जो हैं फर्जी हैं, तो देखो यहाँ पर जो मेहनत मेहनती जो अभ्यर्थी है, ईमानदारी से लगे हुए, उनके साथ ही अन्याय होगा अगर हम इस बात को सपोर्ट कर रहे हैं। और मैं भी इस बात को सपोर्ट करता हूं भाई, जो मेहनती है अभ्यर्थी, जो मेहनती है और ईमानदारी से जो व्यक्ति मेहनत करते हैं उनके साथ अन्याय नहीं होना चाहिए, तो हमें इस बात का भी यहाँ पर सपोर्ट करना चाहिए। बाकी जो ये बात कह रहे हैं कि एसओजी से जांच करानी चाहिए, मैं खुद इसके समर्थन में हूँ कि Quality Education की जाँच होनी चाहिए कि वहां से इतने सिलेक्शन कैसे आ रहे हैं। ये वास्तव में Quality Education की टेस्ट सीरीज की बात है। जो मैं जो बात कहता हूँ कि Quality Education की टेस्ट सीरीज में आप टॉप कर लीजिए, आप एग्जाम में भी टॉप करेंगे। ये बिल्कुल सही है कि भर्तियां में यहाँ पर गड़बड़ हुई है और साफ दिख रहा है, और भी ऐसी कई भर्तियां हैं, लेकिन कुछ ऐसा नहीं कि सारे लोग जो हैं वो बेईमानी से, ईमानदारी से यहाँ पर बेईमानी से यहाँ पर लगे हुए हैं, फर्जीवाड़े से लगे हुए हैं। कुछ जो व्यक्ति ईमानदारी से मेहनत से लगे हुए उनका सम्मान भी होना चाहिए। देखो, अगर हम जो बात कहते हैं ना, यहाँ पर कैंडिडेट्स को देखें, कोई भी एक कैंडिडेट जो सेलेक्ट होता है, बहुत सारे आप देखो ज्यादातर जो सरकारी नौकरियों की तैयारी कर रहे हैं वो कौन होते हैं? सरकारी नौकरियों की तैयारी करने वाले ज्यादातर लोग मिडिल क्लास फैमिली से होते हैं, किसान परिवार से होते हैं, मजदूर परिवार से होते हैं। जब एक अभ्यर्थी सेलेक्ट होता है ना, तो वो उसकी तीन चार साल पांच साल की मेहनत नहीं होती है।
वो उनके जो माता पिता है उनके भी पिछले 20 सालों की जो उनको जो पढ़ा रहे हैं, उनके लिए संघर्ष कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो असल में वो 4-5 साल की मेहनत नहीं है, वो 20-25 साल के संघर्ष का परिणाम होता है। और जब रिजल्ट आता है, सफल आता है, हम उनको अगर सीधे, मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया भी ये चल रहा है, एसआई में जो भी सेलेक्ट हुआ है उन सबको यही कहा जा रहा है कि सब फर्जी है, सब चोर है, सब बेईमान है। सीधा इस तरह से कहना ये बहुत गलत है। मैं बार बार वही बात रिपीट कर रहा हूँ कि जिन ऐसा हुआ है कि भर्ती में जब गड़बड़, जो बेईमान अभ्यर्थी आए उनकी वजह से योग्य अभ्यर्थी वंचित रह गए और उनके साथ न्याय होना चाहिए। सरकार को भी इसका ध्यान रखना चाहिए कि उनके साथ न्याय होना चाहिए, लेकिन जो योग्य अभ्यर्थी है उनके साथ भी किसी प्रकार का अन्याय। हम सभी कैंडिडेट्स को ये नहीं कह सकते सारे फर्जीवाड़े। मुझे कुछ साथियों ने कुछ इमेजेस, ये फोटोज देखी, देखो ऐसे अभ्यर्थी भी जो बहुत पिछड़े एरिया से यहाँ पर आए हैं और अपनी मेहनत से उन्होंने ये मुकाम हासिल किया। मुझे एक बहुत सी खराब चीज़ यहाँ पर आ रही कि सोशल मीडिया पर लगभग हर कैंडिडेट्स को यहाँ पर टारगेट किया जा रहा है और उनको जो ऐसे अभ्यर्थी जो अपनी योग्यता से, अपनी मेहनत से, अपने संघर्ष से वहाँ लगे, उनको फर्जी, चोर और इस तरह की उनको यहाँ पर उनको बताया जा रहा है, उनके सपोर्ट में कोई भी नहीं आ रहा है। मैंने कुछ कैंडिडेट से ऐसे बात भी की थी कि भर्ती रद्द होने समय, तो उनका था कि हाँ सर भर्ती रद्द होनी चाहिए। भाई क्यों रद्द होनी चाहिए? भाई हमने मेहनत की, हमने, उनका यह था कि भाई हम नहीं लगे तो हम नहीं चाहते हुए बाकी भी लगे। ये कोई तर्क नहीं होता कि हम सफल नहीं हुए तो बाकी लोगों भी सफल नहीं होना चाहिए। अगर हम इस भावना के साथ करेंगे तो शायद हम कोई बेहतर, न तो बेहतर समाज बना सकते ना बेहतर देश बना सकते हैं। ऐसे बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने इस बैकग्राउंड से यहाँ पर उठकर आए। मेरा मानना है कि अगर जहाँ पर योग्यता का सम्मान नहीं होगा ना, फिर वहाँ पर अयोग्यता का शासन हो जाता है, और अयोग्यता का जहाँ पर शासन होता है तो फिर उस समाज को, उस सारे राष्ट्र को भी खत्म होने में यहाँ पर समय नहीं लगता है। तो ये जो सोशल मीडिया वाली ट्रोलिंग हो रही है, मुझे लगता है देखो ये बहुत संवेदनशील मुद्दा है, है ना, संवेदनशील, क्योंकि वास्तव में जिन अभ्यर्थियों को नुकसान हुआ है, आ, मैं आपको बताया कि मैं भी इसका भुगत भोगी रह चुका हूँ, तो मैं पीड़ा जानता हूँ कि जहाँ पर योग्यता का चयन नहीं होता वो कितना मुश्किल होता है, कितना पीड़ादायक होता है। लेकिन हाँ, यहाँ पर इस तरह से हर अभ्यर्थी को आप इस तरह से कह देना कि वो अभ्यर्थी फर्जी है, बेईमान है, चोर है, इस तरह की चीज़ें बहुत गलत है। और एक और चीज़ जो सामने आई थी वो थी मीडिया ट्रायल, जिसमें देखो यहाँ पर दैनिक भास्कर की एक खबर छपी थी और इसको लेकर इसको लेकर बहुत सारी ट्रोलिंग। इसमें आपने देखा होगा कि Quality Education में जो अपने टीचर पढ़ा रहे हैं विजेंद्र सर, आप उनको बहुत टाइम से जानते हैं, ठीक है, उनका नाम भी यहाँ पर डाल दिया गया, ठीक है, कि विजेंद्र सिंह, उनकी रैंक भी डाली गई। फिर उसको लेकर मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे लोग जो है अलग-अलग वीडियो भी बना रहे हैं और अलग-अलग तरीके से चला भी रहे हैं, ठीक है। बहुत सारी लिस्ट है, मैं विजेंद्र सर की इसलिए भी बात कर रहा हूँ क्योंकि ये तो विजेंद्र सर काफ़ी टाइम से Quality Education से जुड़े हैं। मेरी भी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो Quality Education से टीचर जुड़े हैं मैं उनके बारे में अपना पक्ष रखूँ यहाँ पर।
तो देखो यहाँ पर मैं इसमें क्या बोल रहे हैं, इन्होंने यहाँ पर लिखा है, थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। इन्होंने लिखा भास्कर ने इन्वेस्टिगेशन किया है, ठीक है। इन, इनका इन्वेस्टिगेशन किस तरह का है वो भी यहाँ पर मैं बता देता हूँ। इन्होंने लिखा कि आरोपियों की पुष्टि के बावजूद भी ट्रेनिंग ले रहे छप्पन एसआई, ये पूरी लिस्ट इन्होंने जारी करी। छह माह में भी डमी परीक्षार्थी तक नहीं पहुंच पाई एसओजी। इन्होंने एसओजी पर सवाल उठाया, मीडिया का काम है सवाल उठाना चाहिए, ठीक है। पर अब जो इन्होंने सारी चीजें करी हैं, इन्होंने इन्वेस्टिगेशन के नाम पर ये सारी चीजें लिखी है कि हमारी इन्वेस्टिगेशन में पहली बात ये जो सारी लिस्ट आई है, देखो कई बार हम क्या मानते हैं कि अखबार में आया तो सच ही होगा, ये धारणा बनी हुई है कि अखबार में आ गया मतलब सच है, है ना। बहुत सारे सवाल स्टूडेंट्स के ऐसे मैसेज भी आए, बहुत सारे जेन्युइन तरीके हो सकते हैं, जेन्युइन सवाल मन में उठ सकता है कि सर का नाम, हमें तो विश्वास ही नहीं कि सर का नाम यहाँ पर आ सकता है, किस तरह से आ गया। लेकिन कुछ लोग, सबको पता है, पता चल गया उसके बाद भी इंटेंशनली चल रहा है कि नहीं फर्जी है, किस तरह से Quality Education को भी डिफेम किया जाए, उनको बदनाम किया जाए, ये सारी चीज़ें चल रही है। और आजकल मैं देखता हूँ सोशल मीडिया पे पॉजिटिविटी तो बहुत कम है, नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा चीज़ें रहती है। मैं यहाँ पर देखो उनका पक्ष बताता हूँ। पहली चीज़ तो इन्होंने इन्होंने इन्वेस्टिगेशन में ये लिखा कि आरोपों की पुष्टि के बावजूद, उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर एसओजी ने एक लेटर जारी करके जिन रिपोर्टर साहब ने इन्होंने ये खबर छापी थी उनको ये लेटर भी लिखा है कि आपने कहा कि आपने इन्वेस्टिगेशन करी है और आरोपी की पुष्टि हो गई, तो आप बताइए, आप बताइए कि आपने आपने किस तरह का इन्वेस्टिगेशन किया और किसने आरोपी की पुष्टि की, क्योंकि हमने तो नहीं की है। जो आप सारे नाम ले रहे हैं उसमें से कुछ नाम जरूर थे जिन्होंने यहाँ पर उन्होंने सारा एसओजी ने लिखा भी है, लेकिन जो बाकी लोगों के आपने खबर छापी है, आप हमें यहाँ पर उपलब्ध कराए कि आपने ये सबूत, आपके पास अगर कोई सबूत है तो बताए, क्योंकि हमने तो किसी तरह के आरोपी की पुष्टि नहीं की है। एसओजी ने इनकी जो खबर है उसको नकार दिया। मतलब इन्होंने बिना किसी इन्वेस्टिगेशन के या बिना किसी ये सारी चीजें होने के बावजूद गलत खबरें यहाँ पर छाप दी। तो पहली बात तो ये एसओजी ने क्लियर कर दिया कि ये जो आपने छापा है ये गलत न्यूज यहाँ पर छापी है, ठीक है ना। बाकी मैं विजेंद्र सर के बारे में बता भी देता हूँ। विजेंद्र सर देखो यहाँ पर कि आ, बहुत सारे जो यहाँ लिखा हुआ कि डमी, इन जो भी ये लोग बैठे हैं इन्होंने डम्मी कैंडिडेट बैठाए हैं, ठीक है। बीस पच्चीस लाख लोगों ने देखे, जिन्होंने कईयों ने बैठाए भी हैं और इतना पैसा देके। एक तो विजेंद्र सर के बारे में मैं बता देता हूँ। विजेंद्र सर बहुत टाइम पहले जब Quality Education से एक स्टूडेंट के रूप में जुड़े थे, पटवारी की तैयारी कर रहे थे और परिवार की आर्थिक स्थिति कोई बहुत अच्छी नहीं, इनके परि, परिवार में इनके भाई पिताजी मैकेनिक का काम करते हैं। जब तैयारी कर रहे थे, तैयारी करते करते मैं जब स्टूडेंट से जुड़ा था तो मैं इनसे मिला था, ठीक है। पढ़ाई में बहुत अच्छे थे, Quality Education की टेस्ट सीरीज में जहाँ कहीं गलतियाँ होती थी तो मुझे मेल करते थे सर टेस्ट सीरीज में ये गलती आ रही है। वहाँ मुझे लगा कि इन बंदे में यहाँ पर टैलेंट है, दम है, मैं इनसे बात करता रहा। इनको तैयारी करते समय भी यहाँ पर ज़रूरत थी कि कुछ, क्योंकि अपना खर्चा चलाने के लिए, परिवार में कोई बहुत सक्षम स्थिति नहीं थी, अपना खर्चा चलाने के लिए इन्होंने रिक्वेस्ट करी कि सर मुझे Quality Education में कुछ काम चाहिए। मैंने इनको काम दिया इनके टैलेंट को देखते हुए, और धीरे धीरे इनका टैलेंट आज पूरे राजस्थान में आप लोग देख रहे हैं कि इनमें टैलेंट क्या है, ठीक है। उन्होंने उसके बाद पटवारी परीक्षा दी, फोर्थ पारी में थे उस समय नंबर नहीं आए। उसके बाद वीडियो में सेलेक्ट हुए। यहाँ पर मैं इनको बता भी देता हूँ, ये RAS Pre की इनकी मार्कशीट है, एक सौ बाईस नंबर यहाँ पर आए। बाकी इसके अलावा जो विजेंद्र सर की क्लास आप तीन चार साल से यहाँ पर आप देख रहे हैं, मुझे नहीं लगता है कि आप विजेंद्र सर की नॉलेज पर आपको कोई शक होगा, ऐसे व्यक्ति को डमी बिठाने की जरूरत नहीं है कि मेरा कोई डमी बिठा के मेरे से भी कोई सुपर व्यक्ति आएगा, वो डमी व्यक्ति को मेरे यहाँ पर एग्जाम यहाँ पर क्लियर करेंगे। दूसरा, यहाँ जो इन्होंने खबर छापी कि ये लोग, तो देखो एक चीज मैं भी, कई लोग कह रहे हैं कि ये एसओजी ने लिस्ट दी, ये एसओजी ने लिस्ट नहीं दी है, एसओजी ने तो खारिज कर दिया कि हमने ऐसी कोई लिस्ट नहीं दी है। ये अखबार ने अपनी तरफ से खुद के मन मन गढ़न तरीके से अपनी सारी लिस्ट दे दी है। बहुत सारी चीजें हो सकती है, इसके पीछे क्या खेल चल रहा है, ठीक है, बहुत सारे खेल होते हैं। हम सामान्य व्यक्ति न तो इन पे ज्यादा सोचते हैं, बस फॉरवर्ड करने पर हम रहते हैं, कोई पुष्टि नहीं करते हैं और हम आगे से आगे फॉरवर्ड कर देते हैं। ये लिस्ट एसओजी की लिस्ट नहीं है। एसओजी ने कहा, एसओजी को तो इसमें यहाँ पर लिख रखा है कि आपकी जो खबर है पूरी तरह से काल्पनिक है, मनगढ़ंत और वास्तविक तथ्यों से परे है। और यहाँ पर इन्होंने जो पत्रकार है इनको नोटिस भी जारी किया है कि आप इसको यहाँ पर करें। हालांकि ये दो दिन तीन दिन पुरानी खबर है, न तो पत्रकार उनके बाद से कभी वापस एसओजी के पास, अभी एसओजी को मिल नहीं रही, एसओजी इनको ढूंढ रही है, ये भी एसओजी को मिले नहीं। तो इस तरह की जो खबर छाप देते हैं, जिसको मैं मीडिया ट्रायल, मतलब इससे कितना इन लोगों पर क्या बीत रही होगी, ये जो सारे लोग हैं जिन्होंने यहाँ पर हर कोई इनको मान रहा कि ये तो बेईमान है, फर्जी तरीके से लगे, सब ने ये मान लिया कि अखबार में छपा है तो सच ही होगा, है ना। अखबार, ये आम धारणा है कि अखबार में छप गया मतलब कि ये आदमी बेईमान है। इसका कितना नेगेटिव इफेक्ट पड़ सकता है, देखो एक एक ये वीडियो मैं आपको बताता हूँ। ये एक वीडियो जोश टॉक पे वीडियो मैंने इनको देखा, ये इनका नाम सर्वजीत सिंह है। मीडिया ट्रायल, ये तो ऐसा मीडिया खूब करता है। मैं एक, एक एग्जाम्पल देख रहा हूँ, इनको आप जाकर वीडियो देखना। ये एक्चुअल में वैसे तो आठ नौ साल पुराना केस है। इन पर किसी एक लड़की ने केस कर दिया कि इन्होंने इनको गलत तरीके से बोला, बुली इनको किया है और उन पर केस ठोक दिया। उस केस ठोकने के बाद मीडिया ने इनको हाईलाइट किया और उनके लिए शब्द यूज किया ये दिल्ली का दरिंदा है। हर जगह बस ये चल रहा, दिल्ली का दरिंदा, दिल्ली का दरिंदा, दिल्ली का दरिंदा। इनकी कहानी आप इस पर देखना। इन्होंने कहा कि ये खबरें छपने के बाद न तो कोर्ट ने इस मामले की पुष्टि की कि मैं दोषी हूं, न इस तरह का हुआ, लेकिन मीडिया ने पहले से मेरे को दिल्ली का दरिंदा घोषित यहाँ पर कर दिया। मेरी नौकरी छूट गई, मेरे घर से आना जाना यहाँ पर बंद हो गया, किसी ने मुझे नौकरी देना बंद कर दिया, मैं दर दर की ठोकरें खाता रहा। कोर्ट में गया मामला, कोर्ट में इन्होंने अपना पक्ष रखा, जो आसपास लोग इनको देखने वाले थे गवाह ने पक्ष रखा, और लास्ट में कोर्ट ने ये वर्डिक्ट दिया। उसमें चार साल लगे उस वर्डिक्ट माने। आपको पता है कोर्ट कैसा चलता है, कोर्ट का काम। चार साल बाद कोर्ट ने ये माना, क्योंकि लड़की को भी जब जवाब तलब किया, लड़की उस समय कनाडा जा चुकी थी, है ना। लड़की बाद में पता चला कि लड़की पॉलिटिक्स में एक्टिव थी, अलग अलग पार्टियों से जुड़ी थी और उसका था भी इस तरह के मुद्दे उठाना। कोर्ट ने उसको तलब किया, वो कोर्ट में कभी पहुंची नहीं, लेकिन इस लड़के का करियर बर्बाद हो गया। चार साल बाद ये डिसीजन आया कि लड़के का कोई दोष नहीं था, वो जो आसपास लोग थे मौजूद थे उन्होंने पुष्टि की कि इसमें लड़के की कोई गलती नहीं थी, लड़के ने जानबूझ के इस तरह का मामला इस तरह का बना दिया। चार साल बाद आता कि लड़के का कोई दोष नहीं था, लड़की ने बस हाइप क्रिएट करने के लिए अपने सोशल मीडिया पे करने के लिए, लेकिन उस लड़के की ज़िंदगी तो मीडिया ने पहले से बर्बाद कर दी, कुछ नहीं बचा उस लड़के की ज़िंदगी में। ये मीडिया ट्रायल कितना खतरनाक हो सकता है। इनमें से जो कैंडिडेट्स का नाम आया, ठीक है, इनमें से ज़्यादातर कैंडिडेट्स हो सकते हैं, मुझे मैं इस पर बात नहीं कर रहा हूँ इसमें कितने सच है क्या है, इसमें बहुत सारी जांच अनुसंधान चल रही है, लेकिन हो सकता है इसमें से बहुत सारे जिनको, एक तो मैंने नाम आपको बता दिया विजेंद्र सर के बारे में, जिनमें न तो इनकी एसओजी में लिस्ट में इनको नामजद किया है, न कभी एसओजी ने बुलाया है, लेकिन यहाँ लिस्ट छाप दी कि एसओजी ने यहाँ पर बुलाया है, ठीक है ना। और भी यहाँ पर एक एग्जाम्पल मुझे उन साथियों ने भेजा कि एक नाम छापा है मुकेश पांडर, इन्होंने डमी बिठाया है। अब देखो इनको डमी बिठाने की जरूरत, देखो इन्होंने आर एस 2021 में आठ सौ अठहत्तर रैंक आई, वीडियो में एक सौ सैंतीस रैंक से सेलेक्ट हुए, फर्स्ट ग्रेड ज्योग्राफी से सेलेक्ट हो चुके हैं, रीट परीक्षा में एक सौ सैंतीस मार्क्स थे, पटवार में प्रोविजनल सेलेक्ट हुए, नेट जेआरएफ क्लियर है। इतने सारे एग्जाम में इन्होंने डमी बिठाया होगा क्या? या इतने एग्जाम पास करने वाले को एसआई में डमी बिठाने की आवश्यकता है? लेकिन यहाँ नाम छपा हुआ है, ठीक है ना। इस तरह के नाम यहाँ पर भी छपे हुए। अब इसमें हो सकता है कुछ आ, मुझे, मैंने कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं किया कि मैं मेरे अपने आधार पर इनको सही साबित कर रहा हूँ, मेरा कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो आ, कुछ तथ्य दिए जा रहे हैं उस तथ्यों के आधार पर एक सामान्य सा कॉमन सेंस आप सब भी लगा सकते हैं किस आधार पर इन्होंने ये लिस्ट यहाँ पर छाप दी है, ठीक है। देखो मेरा पक्ष मुझे यहाँ पर, क्योंकि Quality Education के टीचर पर एक बात आ रही है, Quality Education पर आप बहुत विश्वास करते हैं, Quality Education के टीचर्स पर विश्वास करते हैं। मैंने तो मतलब लोग किस तरह की हरकतें कर रहे हैं, मैंने तो अभी मतलब जब आया तो उस दिन आ, किसी लोगों ने फ़ोन करके हमारी कॉलिंग टीम से बात हुई कि सर हमें तो फीस रिफंड कर दीजिए, आपके जो टीचर पढ़ा रहे हैं वो तो फर्जी है, ठीक है, यह बात की उन्होंने। उसके बाद उसकी रिकॉर्डिंग करते हैं, उसकी रिकॉर्डिंग करके आप एक्स प्लेटफॉर्म पर इसको वायरल कर रहे हैं। मतलब सीधी समझे बात है ना भाई, आप इंटेंशनली ये चीज़ों को किया जा रहा है कि किसी को डिफेम कैसे किया जाए, किसी को बदनाम किया कैसे किया जाए। देखो मैं यही कहूँगा, आप जितना एफर्ट, जितनी मेहनत ये नेगेटिविटी फैलाने में, डिफेम करने में किसी को लगाते हैं, अगर उतनी मेहनत आप है ना थोड़ी सी अपने लिए कर लेना तो आप ज़िंदगी में बहुत तरक्की कर लेंगे। उससे बहुत ज़्यादा कुछ हासिल नहीं करने वाला, आप नेगेटिविटी फैलाकर इस तरह से बहुत सारी चीज़ें आप हासिल नहीं होगी, ठीक है ना। तो ठीक है, मैंने अपने पक्ष रखी। मैं एक यही चीज़ कहना चाहूँगा कि इस तरह की चीज़ें करके जो भी योग्य अभ्यर्थी है, मेहनती अभ्यर्थी है, उन पर जिनके सालों का संघर्ष उनका, उनके परिवार का, एकदम से उनको इस तरह से चीज़ें कर देना ये बहुत गलत है। क्योंकि आज हम ये अब दूसरों के साथ कर रहे हैं, कल ये चीज़ें हमारे साथ भी हो सकती हैं। मैं बाकी मैंने आपको बता दिया कि जो व्यक्ति जो मेहनत से, सरकार को किस तरह का रास्ता अपनाना चाहिए कि जो व्यक्ति, देखो ये सरकार का काम, ये सिस्टम का फेलियर है, ये सिस्टम का फेलियर है, लेकिन इसकी सजा किसको दी जा रही है? जो वास्तव में ईमानदार, योग्य, मेहनत से जो अभ्यर्थी लगे उनको भी इसकी सजा मिल रही है। तो ये सिस्टम का भी है कि जो व्यक्ति वंचित रह गए, जो फर्जी तरीके से लगे, उनकी जांच हो, और जो वेटिंग लिस्ट में जो बच गए उनको यहाँ पर ज्वाइनिंग मिलनी चाहिए, उनको न्याय मिलना चाहिए। मैं इसकी बात के पूरे पक्ष में हूँ। भर्ती रद्द होना, भर्ती रद्द भी होती है तो मेरा ये मानना है कि जो व्यक्ति ईमानदारी से, मेहनत से, अपनी योग्यता से लगे, उनके साथ किसी भी तरह का न्याय नहीं होना चाहिए। और ये क्योंकि देखो बहुत संवेदनशील मुद्दा है और उसको सभी को भी, क्योंकि सभी इस तरह की जो बातें कर रहे हैं ना, हर ये व्यक्ति को बहुत सारे उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा, उनको बहुत सारे डिप्रेशन में ला सकते हैं। वास्तव में ये बहुत संवेदनशील मुद्दा है। मेरे को, मेरा मानना है कि इसको संवेदनशील तरीके से ही सभी को सोचना चाहिए। Thank you.